Hello students, कैसे हैं आप सब? मैं हूं प्रज्ञा मैम आपके सामने। तो स्टूडेंट्स एक बात बताइए, जैसे मैं सोचती हूँ कि क्या एक इंडियन सिटीज़न होने के नाते मुझे right to health का अधिकार है या नहीं है। वैसे आप लोग भी तो सोचते होंगे ना कि हाँ, क्या हमारे पास right to health as a fundamental right available है कि नहीं है। तो आज का हमारा डिस्कशन इसी टॉपिक पे है, that is right to health. ठीक है, तो आज हम लोग इस इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट करने वाले हैं कि क्या एक इंडियन सिटीजन को right to health as a fundamental right available है कि नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना डिस्कशन हमारा। तो अगर मैं right to health की बात करूँ ना, तो वो एज अ फंडामेंटल राइट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक्सप्लिसिटली मेंशन नहीं है। ठीक है, एक्सप्लिसिटली तो मेंशन नहीं है, बट एक अम्ब्रेला आर्टिकल है हमारा, कौन सा? आर्टिकल इक्कीस। तो क्या कहता है ये? Right to life and personal liberty. और इस अम्ब्रेला आर्टिकल के अंडर जितने भी चीज़ें हैं, जितने भी राइट्स हैं जो कि आपके एक ह्यूमन लाइफ को सस्टेन करने के लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, वो इसके under judiciary case by case basis interpretation के थ्रू इंक्लूड कर देती है। तो right to health भी ना आपका आर्टिकल इक्कीस में इंक्लूडेड है थ्रू जुडिशियल इंटरप्रिटेशन। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट केस है, बहुत लैंडमार्क केस है of the honourable Supreme Court of India. और इस केस में सुप्रीम कोर्ट कहती है कि जो एक्सप्रेशन यूज्ड है आर्टिकल इक्कीस में लाइफ, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ एक एनिमलिस्टिक एग्जिस्टेंस को जी रहे हैं, आप सिर्फ खा रहे हैं, आपको कुछ नहीं पता है, आपके पास कोई राइट नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है। तो ज़िंदगी जीने के लिए ना जो भी राइट्स इंपॉर्टेंट है वो हम इंटरप्रेट कर देते हैं इस एक्सप्रेशन लाइफ में। ठीक है, कौन से एक्सप्रेशन में? तो लाइफ में। तो लाइफ हमेशा याद रखिएगा, आपके पास हर वो अधिकार है कि आप एक डिग्निफाइड लाइफ जी सकें। ठीक है, लाइफ का मतलब ये नहीं होता है कि आप सिर्फ सर्वाइव कर रहे हैं, आप एक सिर्फ एक एनिमलिस्टिक एग्जिस्टेंस के लिए हैं इस लाइफ में, नहीं, ऐसा नहीं है। आपके पास काफ़ी सारे fundamental rights हैं, स्पेशली right to health है, राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट है, राइट टू सैनिटाइजेशन है, राइट टू क्लीन एयर है। ठीक है, अब तो रिसेंट सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है जिसमें आपके पास राइट अगेंस्ट क्लाइमेट चेंज भी है। तो ये सारे राइट्स आखिर जुडिशरी और कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको क्यों दिए हैं? क्योंकि आप एक डिग्निफाइड लाइफ जी सको। और केस तो आपको पता ही होगा, Francisco Larry versus the administrator Union Territory of Delhi. तो फ्रांसिस्को लैरी में ही ये बात कही गई है कि life means right to life with dignity and not mere animalistic existence. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब ये क्या है? ये है बच्चों international scenario right to health से रिलेटेड कि किन किन इंटरनेशनल इंस्ट्रूमेंट में right to health आपका जो है वो रिकॉग्नाइज्ड है। तो पहला इंस्ट्रूमेंट जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है ह्यूमन राइट से रिलेटेड, वो है आपका Universal Declaration on Human Rights, U D H R. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली क्योंकि यूपी का एग्जाम आने वाला है, हम लोग ये सब इन डेप्थ डिस्कस करेंगे, ठीक है। इंटरनेशनल लॉ जब पढ़ेंगे तो डिस्कस करेंगे सारे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स को हम, क्योंकि यूपी में इंटरनेशनल लॉ आता है जीएस पेपर में। तो अभी के लिए समझिए कि ये बहुत इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्ट्रूमेंट है, किसके ऊपर? तो human rights के ऊपर, बेसिक human rights जो आपको बॉर्न होते ही मिल जाती हैं उनके ऊपर है। तो इसमें आर्टिकल पच्चीस जो है आपका, ठीक है, वो बात करता है आपके right to health के बारे में। Apart from this, International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights, इसमें कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल बारह। और अगर आप आई सी सी पी आर की बात करेंगे तो आर्टिकल दस बात करता है right to health की। In fact seventeen sustainable developments goal है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो कि इंडिया को पूरे करने हैं बाई ट्वेंटी थर्टी। इसमें जो आपका एस डी जी थ्री है, sustainable development goal number three, वो भी बात करता है right to health की, इक्वल एक्सेस देने की हेल्थ केयर की, ठीक है। तो ये हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी है और ये कब तक अचीव करना है हमें? ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करना है। इंडिया का टारगेट है कि हमें ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं वो अचीव करने हैं। आगे बढ़ते हैं। अब part four of the Indian Constitution जो कि बात करता है directive principles of state policy की, क्योंकि स्टेट क्या है हमारा, एक वेलफेयर स्टेट है, ठीक है। तो स्टेट पे भी एक ड्यूटी कास्ट की गई है through directive principles of state policy की आप जो भी सिटीजन हैं उनकी हेल्थ का ध्यान रखोगे, मेडिकल फैसिलिटी का इक्वल बेनिफिट उनको मिलना चाहिए, affordable access to health care उनको होना चाहिए, पब्लिक हेल्थ केयर का जो एक्सेस है उनको होना चाहिए। तो देखते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स डी पी एस पी में बात करते हैं right to health से रिलेटेड। तो पहला आर्टिकल है हमारा आर्टिकल अड़तीस जो कि बात करता है promote the welfare of its people. Then comes article thirty nine sub clause E, protect their health and strength from abuse. Then provide public assistance in case of sickness, disability और अनडिजर्व्ड वांट। ये मेंशन्ड है article forty one of the Indian Constitution में। आगे बात करते हैं।
Ensure just and humane conditions of work and raise nutrition level, improve the standard of living and consider improvement of public health as its primary duty. Article forty-seven. तो ये जितने भी आर्टिकल्स अभी आपने right to health के रिलेशन में देखे हैं, जो हमने समझे हैं अभी यहाँ पे, वो स्टेट की ड्यूटी है। क्योंकि स्टेट क्या है, एक स्टेट को हम लोग एक वेलफेयर स्टेट मानते हैं, ठीक है, तो उसकी ड्यूटी है अपने सिटीजन्स के प्रति कि वो ये सारी चीज़ें जो है इंश्योर करे अपने सिटीजन्स को। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं some of the important cases, ठीक है, जिसमें right to health की बात की गई है। तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट केस है हमारा यहाँ पे Parmanand Katara versus Union of India. और इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये किया था रूल की every doctor whether at a government hospital or otherwise has a professional obligation to extend his services with due expertise for protecting life. यहाँ पे ये डिक्लेयर किया गया था कि right to receive medical aid आपका फंडामेंटल राइट है आर्टिकल इक्कीस के अंडर। कोई भी डॉक्टर, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हो चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में हो, आपको अपना सर्विसेज देने के लिए मना नहीं कर सकता है, आपको हक है मेडिकल केयर रिसीव करने का, ठीक है। तो ये बहुत ही लैंडमार्क डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट का, where right to receive medical aid recognise किया गया है आर्टिकल इक्कीस के अंडर। आगे बढ़ते हैं, इन पश्चिम बंगाल खेत मजदूर समिति versus state of West Bengal. अब इसमें सुप्रीम कोर्ट कहती है कि right to health is a fundamental right guaranteed under Article twenty-one and the government has an obligation to provide adequate health care facilities to its citizen. तो अगर आप पूछेंगे कि मैम कौन से केस में इसको एज अ फंडामेंटल राइट बोला गया है आर्टिकल इक्कीस के अंडर, तो यह है पश्चिम बंगाल खेत मजदूर समिति versus the state of West Bengal में। Supreme court clear cut held कर रही है इस केस में कि नहीं, गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि आप adequate health care facility provide करेंगे अपने सिटीजन्स को, ये आपकी एक मैंडेटरी ड्यूटी है, ठीक है। ये ड्यूटी कास्ट कहाँ हो रही है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर, क्योंकि डी पी एस पी तो है ही, अब इसको फंडामेंटल राइट भी बना दिया है आर्टिकल इक्कीस के अंडर। आगे चलते हैं, इसके बाद एक केस आता है Consumer Education and Research Centre versus Union of India. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया है कि right to health and medical aid to protect the health and vigour of a worker both while in service and post retirement is a fundamental right under Article twenty-one. तो अब इसमें सुप्रीम कोर्ट बात कर रहा है right to give medical care और uh, मेडिकल एड किसको? अपने वर्कर्स को। कौन देगा? तो एम्प्लॉयर देगा। ये भी एक वर्कर का फंडामेंटल राइट है, ठीक है, यही हेल्ड किया है सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में। चलिए आगे बढ़ते हैं। In Indian Medical Association and another versus Union of India and others, very very recent case. अब इसमें सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि fundamental right to health includes the consumers right to know about the quality of products being offered by the manufacturers and those advertising them. अब यहाँ देखिए कितनी इम्पोर्टेंट बात की है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कि आपको ये भी जानने का हक है कि आप जो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं मार्केट से उसकी क्वालिटी क्या ऑफर कर रहा है। इसके तहत हम लोग मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट्स को प्रिवेंट कर सकते हैं। अभी पतंजलि पे बहुत बड़ा केस सब जुडिस है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में regarding misleading advertisements. In fact काफ़ी कंपनीज जो हैं वो मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट करती हैं ताकि वो आप उनका प्रोडक्ट खरीदें। रिसेंटली लेज ने कहा है कि हम पाम ऑयल रिड्यूस करेंगे। रिसेंटली बॉर्नवीटा को गवर्नमेंट ने कहा है कि ये हेल्थ ड्रिंक तो किसी भी एंगल से नहीं है, stop advertising it as a health drink, ठीक है। मैगी केचप ने अपने एडेड शुगर्स कम किए हैं। तो जब भी आप कोई प्रोडक्ट खरीदिए, ठीक है, आप लेबल ज़रूर पढ़िए कि बेसिकली कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं उस प्रोडक्ट में, क्या आपको नुकसान पहुंचा रहा है, ठीक है, और आपको ये भी जानने का अधिकार है कि वो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट कैसा है। इनफैक्ट जो ब्रांड एम्बेसडर्स हैं, ठीक है, जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो उस प्रोडक्ट को मार्केट कर रहे हैं, अगर उन्होंने एडवर्टाइजिंग स्टैंडर्ड्स ऑफ इंडिया, ठीक है, उसके गाइडलाइंस को वायलेट किया तो वो भी लायबल हो सकते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट बहुत स्ट्रिक्ट है कि आपको गाइडलाइंस फॉलो करनी ही है। इनफैक्ट एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी सबमिट करना है जो भी आप एडवर्टाइज करने जा रहे हैं उसके रिलेशन में कि हाँ वो एडवर्टीजमेंट मिसलीडिंग नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो है right to health के अंडर आपकी प्रोटेक्टेड है। तो ज़रूर लेबल पढ़ के अपना जो है क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट चेक करिए और तब ख़रीदा करिए। और जितना ज़्यादा हेल्थ लिटरेसी इंडियंस में आएगी, कंपनीज डेटर हो जाएंगी आपको घटिया प्रोडक्ट बेचने से। क्योंकि वही चीज़ देखिए ना, वही चीज़ हम लोग क्यों यू एस में जाते हैं तो पूछते हैं तो अलग लगती है। हमारे अगर कोई रिलेटिव या कभी हम लोग घूमने जाते हैं तो हम लोग देखते हैं ना कि वही चीज़ इंडिया में अलग चीज़ मिल रही है और वहाँ डेवलप्ड कंट्रीज़ में उसका कंपोजिशन ही अलग है।
एडेड शुगर है ही नहीं। जो चीज़ें यहाँ इंडिया में ऐड इतना सारा शुगर ऐड करके मिल रही है वहाँ एकदम अलग है। तो डेफिनेटली इंडिया का जो हेल्थ स्टैंडर्ड है वो कंपनीज थोड़ा अंडर एस्टिमेट करती हैं, वो बाहर जाती हैं तो रूल्स और ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं। तो ये कौन रोकेगा? तो ये रोकेंगे we as a consumers. हम लोग को right to health बहुत इंपॉर्टेंटली लेना है, अपनी खुद की हेल्थ को, specially about the quality of products जो हम मार्केट से ख़रीद रहे हैं उसके बारे में अब जानना है, उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू जाननी है, ये जानना है कि हम लोग क्या खा रहे हैं, कितना नुकसान कर सकती है हमें वो चीज़, ठीक है। तो ये सारी जो जागरूकता है वो ज़रूरी है और सुप्रीम कोर्ट भी अब इस बात को रिकॉग्नाइज कर रही है कि नहीं, अब जो भी कंपनीज हैं, जो भी मैन्युफैक्चरर्स हैं या जो भी ब्रांड एडवर्टीजमेंट्स दे रहे हैं या एडवर्टाइजर्स हैं, वो सबको हम लोग लायबल कर देंगे अगर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट में जो गाइडलाइंस इशूड हैं वो फॉलो नहीं होंगी। तो आगे चलते हैं। In M C Mehta versus Union of India, the Supreme Court treated the right to live in a pollution-free environment as a part of fundamental right to life under Article twenty-one of the Indian Constitution. तो यही मैं कह रही थी कि right to health का मतलब सिर्फ और सिर्फ right to health नहीं है, इसका मतलब ये भी है कि you have a right to live in a pollution free environment, you have a right to clean water, you have a right to clean air. तो ये सारी चीज़ें भी जो हैं वो आपके right to health में ही आती हैं। बहुत ज़रूरी है हमारा प्रदूषण फ्री एनवायरनमेंट में रहना ताकि हमारी हेल्थ अच्छी रह सके। तो ये सारी राइट्स जो है ना, स्पेशली इंडिया का जो इन्वायरमेंटल लॉ जूरिस्प्रूडेंस है, ये आपस में बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। आगे बढ़ते हैं हम अपने सेशन में। Indian Council for Enviro Legal Action versus Union of India. अब इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ले डाउन किया है और वो है पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल। तो सुप्रीम कोर्ट कहता है अगर कोई कंपनी पॉल्यूट कर रही है तो पे भी वही करेगी। तो ये सारे इन्वायरमेंट लॉ में तो हम लोग पढ़ते ही हैं, बट ये सारे जो है ना हमारे राइट को भी, right to health को भी इम्पैक्ट करते हैं। हम लोग केसेस जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में भी पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि ये सब हमारे right to health से रिलेटेड है। राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट पीछे देखा आपने Indian Council for Enviro Legal Action में, और पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल आया यहाँ पे, ठीक है। फिर एम सी मेहता वर्सेस कमलनाथ। अब इस केस में सुप्रीम कोर्ट ले डाउन करती है पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्रिन को। देखिए हमारे पास ना कुछ नेचुरल रिसोर्सेज हैं और ये नेचुरल रिसोर्सेज पब्लिक गुड के लिए हैं, ठीक है, पब्लिक गुड के लिए हैं, तो आप इनको प्राइवेट इसके लिए ये नहीं कर सकते, यूटिलाइज नहीं कर सकते हैं।
प्राइवेट पर्पसेस के लिए। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज पे सबका हक है। हम लोग टैक्स दे रहे हैं, ठीक है, नेचुरल रिसोर्सेज के लिए दे रहे हैं, उनके मेंटेनेंस के लिए दे रहे हैं, तो नेचुरल रिसोर्सेज पे सबका हक है being the citizen of India. तो कोई भी एक इन्फ्लुएंशियल आदमी नेचुरल रिसोर्सेज को जो है प्राइवेट पर्पसेस के लिए यूज़ नहीं कर सकता है। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि वो वायलेशन होगा पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्रिन का। तो नेचुरल रिसोर्सेज को भी प्रोटेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आपकी right to health को बचाया जा सके, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज रहेंगी तो क्लाइमेट चेंज मिटिगेट होगा। क्लाइमेट चेंज का जो हम लोग अभी ये हीट वेव देख रहे हैं या ये सब जो दुष्प्रभाव देख रहे हैं वो सब सब कम होगा अगर हम लोग फोकस करेंगे नेचुरल रिसोर्सेज को बचाने का, ठीक है। और नेचुरल रिसोर्सेज को आप प्राइवेट पर्पसेज के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो एम सी मेहता वर्सेस कमलनाथ के केस में इवॉल्व किया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्राइन को। अब आते हैं Vellore Citizens Welfare Forum versus Union of India के केस पे। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि precautionary principle and the polluter pays principle are essential features of sustainable development. और सस्टेनेबल डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा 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 ही ज़रूरी है अभी के टाइम में। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि बिना सस्टेनेबल डेवलपमेंट के आपकी हेल्थ सही नहीं रहेगी, आपका इन्वायरमेंट क्लीन नहीं रहेगा, जो रिसोर्सेज हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, वो फ्यूचर जनरेशन के लिए नहीं बचेंगे। हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं नेचुरल रिसोर्सेज, वो हमने अपने फोर फादर से इनहेरिट किए हैं, तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हमारी फ्यूचर जनरेशन जो है वो भी इसको इंजॉय कर सके। इसलिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे इतना ज़्यादा फोकस है। और सुप्रीम कोर्ट इस केस में कह रही है कि पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल और प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल जो है वो सस्टेनेबल uh, डेवलपमेंट का एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने इस डिस्कशन में हम लोग। अब सुप्रीम कोर्ट ने एक हिस्टोरिक जजमेंट डिलीवर किया है कि आपके पास right against adverse impact of climate change भी है। अब किस केस में किया है? तो M K Ranjit Singh and others versus Union of India and others के केस में, that you have a fundamental right against the adverse impacts of climate change. ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अभी आज की डेट में, because climate change ऐसा नहीं है कि आने वाले टाइम में आने वाला है, क्लाइमेट चेंज ऑलरेडी आ चुका है और हम लोग उसके इल इफेक्ट से या कह सकते हैं दुष्प्रभाव से अभी भी जूझ रहे हैं, डील कर रहे हैं, और धीरे धीरे ये और भी ज़्यादा भयानक रूप ले सकता है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉग्नाइज़ किया है आर्टिकल इक्कीस में या आप गवर्नमेंट को अकाउंटेबल ठहरा सकते हो for mitigation of climate change. आपके पास राइट है कि आप एडवर्स इफेक्ट्स ना सफ़र करो क्लाइमेट चेंज के। With this we come to a conclusion of our today's discussion. I hope आपको ये डिस्कशन अच्छा लगा, आपको समझ में आया हो कि हाँ आपके पास right to health है और कहाँ कहाँ आप right to health इस्तेमाल कर सकते हो अपना, कहाँ कहाँ आप गवर्नमेंट को अकाउंटेबल ठहरा सकते हो। आपको ये भी समझ में आया होगा कि स्टेट की जो ड्यूटी है कैसे है अपने सिटीजन्स की तरफ उनके हेल्थ को प्रोटेक्ट करने की। और अब तो सुप्रीम कोर्ट ने right to adverse effects of climate change, ठीक है, इसको भी फंडामेंटल राइट मान लिया है, सो that आप एक फ्री एनवायरनमेंट में रहें, आप एक क्लीन एयर को ब्रीथ करें, आपके पास क्लीन वाटर हो, आपके पास वो सारे राइट्स हो जो कि एक डिग्निफाइड लाइफ जीने के लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं। अब हम लोग बात करते हैं हमारे बहुत ही ज़्यादा ऐतिहासिक जस्टिस बैच की। तो जस्टिस बैच लॉन्च हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि आप मुझसे पढ़ें तो आप जस्टिस बैच ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल है। हम लोग प्री से लेके इंटरव्यू की यहाँ तक तैयारी करा देंगे आपकी और बहुत अच्छे से तैयारी कराएंगे। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है और आप जुडिशरी की एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, आप जज बनना चाहते हैं, तो ज़रूर ज्वाइन करिए जस्टिस बैच हमारा, ठीक है। और इसके बाद मैं बता दूं कि लॉ एम सी क्यूज़ चलते हैं आपके for all state judicial services examination, Monday to Friday दो बजे फ्री में अड्डा ऐप पे। तो अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं आपसे सिली मिस्टेक्स ना हो एग्जाम में, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मंडे टू फ्राइडे दो बजे अड्डा ऐप पे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए for more such interesting comments, for more such interesting content, ठीक है। और अगर आपको कोई और टॉपिक पे सेशन चाहिए मुझसे तो आप मुझे वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you.